दोस्तों, एक खुशखबरी दे रहा हूँ, बहुत जल्द इंडियन मार्केट में मारुति की Next Generation Vitara Brezza launch होने वाली है। आप आप लोग पूछोगे कब लॉन्च होगी, तो ये जून या फिर जुलाई मंथ में इंडियन मार्केट में लॉन्च हो सकती है। मतलब इस साल के मिडिल तक ये गाड़ी इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी। और इस कार में आपको बहुत सारे नए नए फीचर्स भी देखने को मिलेंगे जो हमें प्रीमियम हैचबैक बलेनो में देखने को मिली थी। और आज के इस वीडियो में मैं आपको इस कार में जो फीचर आने वाली है तो उनमें से टोटल पंद्रह फीचर के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। इनमें से कुछ फीचर आप लोगों ने बलेनो में भी देखे होंगे, तो वो फीचर भी इंक्लूड होगा इस Next Generation BREZZA में। इंजन की बात करें तो इस गाड़ी में आपको वही 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन मिलने वाला है, फोर सिलेंडर वाला, लेकिन इसमें आपको स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी देखने को नहीं मिल रहा था, लेकिन अब उसको इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा इस कार में और इससे इसकी फ्यूल इकोनॉमी भी और भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। अगर पावर फिगर्स की बात करें तो 103 बीएचपी और एक सौ अड़तीस एनएम टॉर्क ये इंजन आपको डिलीवर करता है विथ ठीक ठाक माइलेज, और ये माइलेज फिगर्स बढ़ जाएगी जब ये स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आएगी मारुति के लाइनअप में। अब चलिए उन फीचर्स के बारे में बता देता हूँ जिसके लिए आप लोगों ने इस वीडियो को क्लिक किया है। तो सबसे पहला जो फीचर होगा वो होगा 360 डिग्री व्यू कैमरा, जो आपने बलेनो में देखा होगा। उसके बाद आ जाता है नंबर टू पर 9 inch smart play pro plus touch screen infotainment system, ये भी आप लोगों ने बलेनो में देखा होगा टॉप मॉडल में। नंबर थ्री पर आएगा new sporty Swift D cut steering wheel, मतलब स्विफ्ट वाला डी कट स्टीयरिंग व्हील अब आपको ब्रेजा में भी देखने को मिलेगी। नंबर फोर पर आ जाएगा Baleno source new analogue MID. Baleno के टॉप मॉडल में आप लोगों ने जिस एमआईडी को देखा है वही एमआईडी अब आपको ब्रेजा में भी देखने को मिलेगी। नंबर फिफ्थ पर आ जाती है Baleno source auto dimming IRVM, मतलब बलेनो के टॉप मॉडल में आप लोगों ने जिस आरवीएम को देखा होगा ऑटो डिमिंग आरवीएम, अब वो आपको ब्रेजा के टॉप मॉडल में देखने को मिलेगी। नंबर सिक्स पर आएगा आर्कमिस सराउंड सेंस म्यूजिक सिस्टम, जिसको आप लोगों ने बलेनो के टॉप मॉडल में देखा होगा। नंबर सेवन पर होगा ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल और उसके साथ साथ रेयर एसी वेंट, वो भी आप आपको नया ब्रेजा में देखने को मिलेगा। नंबर एट पर होगा क्रूज कंट्रोल। नंबर नाइन पर होगा इलेक्ट्रिक सनरूफ। जी हाँ दोस्तों, अब आपको मारुति ब्रेजा में सनरूफ भी देखने को मिलेगा। सनरूफ के साथ साथ ये इंडियन मार्केट में पहली कार होगी मारुति की जिसमें आपको सनरूफ देखने को मिलेगी, जो यहाँ पर प्लेस्ड होगी। और ज्यादातर जो सात फोर मीटर गाड़ी इंडिया में अवेलेबल है उन सभी में आपको सनरूफ देखने को मिलता था, तो वो सनरूफ की कमी आपको कहीं ना कहीं ब्रेजा में भी देखने को मिलती थी, लेकिन अब वो कमी फुलफिल कर दी है कंपनी ने, अब आपको सनरूफ देखने को मिल जाएगी। अब नेक्स्ट जो फीचर आएगा वो होगा नंबर टेन सिक्स एयरबैग, मतलब सेफ्टी को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। आपको बलेनो में देखने को मिला था सिक्स एयरबैग जेटा और टॉप मॉडल अल्फा में, तो वही सिक्स एयरबैग का सेटअप अब आपको ब्रेजा में भी देखने को मिलेगी। नंबर इलेवन पर होगा इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम, मतलब ईएसपी, जो आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में देखने को मिलेगी।
अब ट्रांसमिशन की बात करें तो इसमें मिलता था फाइव स्पीड मैनुअल के साथ साथ फोर स्पीड ऑटोमेटिक, लेकिन अब कंपनी ने इसको अपडेट कर दिया है। अब आपको मिलेगा सिक्स स्पीड मैनुअल के साथ साथ अब आपको मिलेगा फाइव स्पीड मैनुअल के साथ साथ six speed torque converter automatic transmission. मतलब जो कमी आपको खलती थी ऑटोमेटिक में कि काश एक गियर ज्यादा होता या फिर दो गियर ज्यादा होता, तो वो कमी भी अब फुलफिल हो चुका है। अब आपको ब्रेजा के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में six speed torque converter transmission देखने को मिलेगा। तो ये हो गया बारह नंबर की कॉन्फर्म फीचर। अब चलिए नंबर थर्टीन फीचर की बात कर लेते हैं, तो वो होगा wireless Apple and Android support. तो जी हाँ, आप अपने फोन को वायरलेसली कनेक्ट कर पाओगे, चाहे एप्पल हो या फिर एंड्रॉइड हो। आपका फोन जो भी सॉफ्टवेयर सपोर्ट करता हो उसके मदद से आप अपने फोन को गाड़ी से कनेक्ट कर पाओगे वायरलेसली। तो ये फीचर भी आपको मिलेगी। अब नंबर फोर्टीन पर जो फीचर आएगा वो होगा कीलेस एंट्री। ये फीचर पहले भी आता है, करंट मॉडल में भी आता है, लेकिन अब आपको ये फीचर मिलेगा ही बेस मॉडल से ही। और लास्ट में जो फीचर होगा वो होगा पुश बटन स्टार्ट। ये फीचर आपको करंट मॉडल में भी मिलता है और इसके नेक्स्ट जनरेशन मॉडल में भी मिलेगी। तो दोस्तों ये थे वो सभी पंद्रह फीचर जो आपको Next Generation Maruti BREZZA में देखने को मिलेगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।